नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि Social Media पे इस समय jnu क्यों ट्रेंड कर रहा है? क्या कनेक्शन है प्रयागराज हिंसा के मास्टरमाइंड जावेद अहमद उर्फ जावेद पंप के साथ? मैं आपको बताती हूँ। जिस समय जावेद अहमद उर्फ जावेद पंप के घर योगी बाबा का बुलडोज़र चल रहा था, उस समय jnu में काफ़ी भारी प्रदर्शन चल रहा था। अब आप पूछेंगे कि क्यों? क्योंकि वह जावेद की बेटी फातिमा, उसके साथ मिलकर के कुछ स्टूडेंट वहाँ प्रदर्शन कर रहे थे। काफ़ी बड़ा प्रदर्शन था। शायद अब आपको ये भी पता चल गया होगा कि आए दिन वहाँ आज़ादी की मांग क्यों उठती रहती है। afreen fatima की मैं बात पे आती हूँ और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि हो सकता है जल्द ही afreen fatima भी पुलिस की हिरासत में हो। आफरीन दिल्ली में रह कर के पढ़ाई कर रही है और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में महिला कॉलेज की पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष भी रह चुकी है। और बड़े अफसोस के साथ ये बताना पड़ रहा है कि उसने अपने ट्विटर बायो में जहाँ लोकेशन लिखी जाती है वहाँ पर उसने लिंचिस्तान लिखा हुआ है, यानी कि वो हिंदुस्तान में नहीं रहती है, वो लिंचिस्तान में रहती है। पढ़ाई से ज़्यादा वो अपने दूसरे विवादों के कारण जानी जाती है। ये बड़ी बेटी है अहमद की, जावेद अहमद की, jnu में स्टूडेंट यूनियन की काउंसलर भी है और इससे पहले उसने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से BA honours और MA किया हुआ है। लेकिन आफरीन का स्टूडेंट करियर विवादों से भरपूर है। मैं कुछ आपसे शेयर करती हूँ जो विवाद हैं जिनके कारण आफरीन को जाना जाता है। 2019 में CAA और NRC protest के दौरान आफरीन jnu से प्रयागराज तक एक्टिव रही। आफरीन शाहीन बाग में हुए प्रोटेस्ट में भी सक्रिय रही। यही नहीं, वो शाहीन बाग के जो मास्टरमाइंड हैं शर्जील इमाम, उनकी काफ़ी करीबी है, काफ़ी क्लोज है वो उनके। हिजाब बैन के दौरान आफरीन दक्षिण भारत जाती हैं और वहाँ कई शहरों में वो प्रोटेस्ट करती हैं। आफरीन ने 2001 में संसद पे हुए हमले के दोषी अफजल गुरु को निर्दोष बताया है, जिसे अब फांसी दी जा चुकी है।
और जनवरी 2020 में CAA NRC के खिलाफ दिल्ली से लेकर के यूपी तक उसने जम के अपने साथियों के साथ प्रदर्शन किए। और इसी बीच 25 जनवरी 2020 पर उनका एक 25 सेकंड का वीडियो वायरल होता है। इस वीडियो में आफरीन केंद्र सरकार और सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ लोगों को भड़काते हुए बिल्कुल साफ देखी जा सकती है। आप उन्हें उनके ट्विटर हैंडल पे देख सकते हैं। वीडियो में आफरीन ने कहा, जो उसने कहा मैं वो आपको बता रही हूँ अक्षरश। मैंने महसूस किया कि ना तो सरकार और ना ही सुप्रीम कोर्ट मुस्लिमों के भरोसे के लायक है। ये वही सुप्रीम कोर्ट है जिसने पहले कहा था कि बाबरी मस्जिद के नीचे कोई मंदिर नहीं था। इस वीडियो को भारतीय जनता युवा मोर्चा के नेता पीएम साई प्रसाद ने शेयर किया है। पीएम साई प्रसाद, आप इनके यहाँ भी जो है जाकर के देख सकते हैं उस वीडियो को। अब आफरीन कह रही है कि उनके परिवार को फंसाया जा रहा है, गलत कार्रवाई हुई है उनके परिवार के खिलाफ। अगर पुलिस को आफरीन पे शक है, वो ये कह रही है कि अगर मेरे पे कोई शक है तो मेरे Social Media अकाउंट को खंगाल सकती है। यानी कि इतनी सारी बातें मैंने आपको बताई हैं जो उसके Social Media में आप देख सकते हैं, ट्विटर हैंडल पे देख सकते हैं। फिर भी वो कह रही है कि पुलिस उसके Social Media अकाउंट को खंगाल सकती है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा, मेरे परिवार को फंसाया जा रहा है, ये वो कह रही है। आफरीन ने ये भी दावा किया है कि प्रयागराज में उनके मोहल्ले से महिलाओं और छोटे बच्चों को जबरदस्ती घरों से निकाला जा रहा है। प्रयागराज हिंसा के बाद पुलिस का ये दावा है कि हिंसा के पीछे जावेद अहमद का हाथ है, उसी ने लोगों को हिंसा के लिए उकसाया। और प्रयागराज एसएसपी अजय कुमार का ये कहना है कि पत्थरबाजी से पहले आफरीन ने जावेद को अपनी काफ़ी सारी राय दी, काम करने का तरीका बताया कि इस लाइन पे वो काम करें। पुलिस इस एंगल से भी, इस लाइन पे भी काम कर रही है। अगर आफरीन इस मामले में कहीं भी दोषी पाई जाती है तो दिल्ली पुलिस उसे जल्द ही हिरासत में भी ले सकती है। तो दोस्तों, हम रहते हैं भारत में और अपनी लोकेशन देते हैं लिंजिस्तान की। ये सब क्या है, क्या कहते हैं आप? मैं आप ही लोगों से सवाल करती हूँ कि ये क्या है, क्यों हम इस तरीके के काम करते हैं, क्यों हमारे दिल में हमारे देश के लिए प्यार नहीं है, हम लोगों को उकसाते हैं। हम जो मासूम हैं, जो थोड़े कम पढ़े लिखे हैं, उनको हम उकसाते हैं और फिर हम उनको दंगों की आग में झोंक देते हैं और खुद पीछे होकर के तमाशा देखते हैं। तो इसमें नुकसान किसका होता है? वो लोग भी इस बात को सोचें, समझें कि जो हमारे ब्रेन वॉश कर रहे हैं, जो हमें गलत शिक्षा दे रहे हैं, हमें उनसे अपना डिस्टेंस बनाना पड़ेगा, हमें उसकी बात पे गौर नहीं करना पड़ेगा। क्या कहते हैं आप?
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और मैं फिर आपके साथ हाजिर होंगी किसी नई कहानी के साथ, किसी नई खबर के साथ, किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।